वेल्कम टो यूपी प्यस्सी मन्थन आज हम लोग इस वीडियो में समिच्छातकारी 2016 के लिए योजना और मिसन के घटना चक्र को पढ़ेंगे यह योजना और मिसन घटना चक्र जो है जनवरी 2020 से लेकर अगस्ट 2020 तक का है तता यह अगामी परिच्छा PCS Pre 2020 के लिए भी most important ह तो चलिए शुरू करते हैं पहला अभियान है आत्मिर्भर भारत अभ्यान आत्मिर्भर भारत अभियान को जो है प्रधान मंत्री स्री नरेंद्र मोदी ने 12 मैं 2020 को लांच किया है कब लांच किया है 12 मैं 2020 ये डेट आप लोग याद रखिएगा इस आत्मिर्भर भारत अभियान के तहट भारत की 130 करोड जनता को आत्मिर्भर होने का संदेश दिया गया है इस आत्मिर्भर भारत अभियान के तहट ओकल फाल लोकल का भी नारा दिया गया है परधान मंतरी मोदी ने 20 लाख करोड राहत पैकेज की घोसड़ा जो है इस आत्मनिरभर भारत अभियान के तहप किया है यह 20 लाख करोड का जो राहत पैकेज है वो भारत की GDP का जो है 10% है इसे भी याद रखिएगा कि यह जो है GDP का कितना है 10% है यह योजना जो है भारत की आर्थिक ब्योस्था को सुचारू करने के लिए लांच किया गया है यह यू कहें महत्यपूर है नश्ट है प्रधान मंत्री गरीब कल्याड योजना प्रधान मंत्री गरीब कल्याड योजना को जो है बित्य मंत्री निर्मला सीता रवन ने प्रधान मंत्री गरीब कल्याड योजना के तहट जो है 1.70 लाख करोड रुपए के पैकेज की बित्ती सहता पेस की है कितने package की 1.70 लाख करोड की जो है बित्ती सहात्य प्रधान मंत्री गरीब कल्याड योजना के तहट पेस की गई है इस योजना के तहट COVID-19 महमारी से लड़ने वाले लगभग 22 लाख स्वास्त कर्मियों को जो है पचास लाख की स्वास्त बीमा कवर प्रदान किया जाएगा अगर ये 22 लाख जो स्वास्त कर्मी हैं इन में से कोई भी स्वास्त कर्मी COVID-19 महमारी के कारण जो है उसकी मृत्त हो जाती है तो उसके स्वास्थ बीमा के तहट 50 लाख रुपे परदान किया जाएंगे पीम गरीब कल्याड अन्य योजना क्या है इसके बारे में पढ़ते हैं इसमें जो है 80 करोड बेक्तियों को अर्थाथ भारत की दो तयाई जंसंख्या को इस योजना के तहट कवर किया जाएगा किसके तहट पीम गरीब कल्याड अन्य योजना के तहट इस योजना में हर महिने 5 किलो गेवं या चावल और 1 किलो चना परदान किया जाएगा शुरवाती दोर में यह योजना सिर्फ तीन महिने के लिए लागू था लेकिन अब इसे नौबर माह के अन्त तक लागू कर दिया गया है किसे पीम गरीब कल्याड अन्य योजना को पीम गरीब कल्याड अन्य योजना के तहट क्या क्या मिलता है तो इसके तहट जो है पांच कीलो गेहूं या चावल और एक कीलो जो है साबुत चना मिलता है इसके ताहट जो है 80 करोड जो है भारत की 80 करोड जंग संख्या यानि की दो तिहाई जंख्या इस योजना के ताहट आती हैं इस योजना के तहट अगले तीन महिने यानि योजना लागू होने के तीन महिने तक महिला जंधन खाते में जो है 500 रुपए भेज़े जाएंगे कितना 500 रुपए जो है इस योजना के तहट भेज़े जाएंगे किसके तहट पीम गरीब कल्यार योजना के तहट पीम गरीब कल्यार योजना के तहट एक अप्रेल 2020 से मन्रेगा मजदूरी जो है 20 रुपए बढ़ा दिया गया है जिसमें कुल भारत में 62 करोड लोग लोग लाफवानित हो रहे हैं पहले मन्रेगा मजदूरी कितनी थी तो पहले मन्रेगा मजदूरी जो है 182 रुपए थी इसी 182 रुपए में 20 रुपए और बढ़ा कर जो है अब मन्रेगा मजदूरी जो है 202 रुपए कर दी गई है 202 रुपए करने से जो है भारत के 62 करोड लोग जो है इस योजना के से ल ब्यांग जन को एक हजार रुपए अगरिम अनुग्रह रास के रूप में उनके खाते में डाला जाएगा कितना एक हजार रुपए जो है डाला जाएगा लगभग तीन करोड लोगों के खातों में इस योजना के ताहत स्वयम सहता समूह के द्वारा दी जाने वाली जमानत मुक्त रिड़ जो है दस लाख से बढ़ा कर बीस लाख कर दी गई है किस योजना के ताहत पीम गरीब कल्याड योजना के ताहत जो है जो पहले सहता समूह जो चल नहीं है संगठन चल रही है उनके द्वारा जो है दस लाख रुपे तक का बिना किसी रिड का लोन दिया जाता था अब वो बीश लाख तक का कर दिया गया है निश्ट योजना है परधान मंत्री मतस्य संपदा योजना इस योजना को जो है परधान मंत्री नरेंदर मोधी द्वारा उद्गाटन किया जाना है या योजना 10 सितंबर को लांच किया जाएगा यानि की आज इसको लांच किया जाएगा इस योजना के तहट भारत में मतस का सतत भिकास करना है इस योजना के तहट E.Gopala app भी lunch किया जाएगा E.Gopala app जो है मतस को बढ़ावा देने के लिए मतस के बारे में जानकारी प्रदान केरने के लिए यहाँ अप lunch किया गया है इस योजना को जो है सुरुवाती दौर में पांच वर्स तक लागू किया जाएगा जिसके तहट 20,050 करोड रुपए खर्च किया जाएंगे कितने याद रखेगा 20,050 करोड रुपए जो है मतस संपदा योजना के तहट खर्च कर दिये जाएंगे पांच वर्सों में नश्ट योजना है परधान मंत्री जन्धन योजना परधान मंत्री जन्धन योजना जो है अभी हाल ही में 28 अगस 2020 को जो है इसके सफलता पूरवे 6 साल पूरे हो गए हैं कब पूरे हुए हैं 28 अगस 2020 को इस योजना के तहट जो है 63 परसंट ग्रामीड जन्धन खाते खोले गए हैं और 55.2 55.2 परसंट जो है महिला जन्धन खाते खोले गए हैं यह योजना जो है 28 अगस 2014 को सुरू की गई थी इस योजना का मुख खुद्देश जो है गरीब लोगों को बित्ती स्विवायों तक पहुच प्रदान करना था इस योजना के तहट अब तक 8 लाख करोड जो है 8 करोड जन्धन खाते खोले जा चुके हैं यहाँ पर 8 करोड जो है याद रखिएगा कि परदान मंत्री जन्धन योजना के तहट कितने खाते खोले जा चुके हैं तो 8 करोड जो है खाते अब तक खोले जा सकते हैं खोले जा चुके हैं राष्टी स्वास्थ मिसन अभी हाली में राष्टी स्वास्थ मिसन की घोसड़ा की गई है यह मिशन जो है 15 अगस्त के दिन लाल किले से प्रधान मंत्री जी भासर दे रहे थे उसी समय राष्टी स्वास्त मिशन की घुसरा की गई थी राष्टी स्वास्त मिशन की शुरुआ जो है 15 अगस्त 2020 के दिन प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने किया है इस मिशन का मुख्य उक्देश जो है राष्टी डिजिटल स्वास्त मिशन के साथ प्रतेग भारती को एक विशिष्ट पहचान पत्र दिया जाएगा जैसे प्रतेग भारती का एक अधारकाल्ड होता है और अधारकाल्ड का एक यूनि कोड होता है उसी तरह जो है परतिक भारती को एक राष्टी डिजिटल स्वास्थ मिशन के तहर जो है एक बिशिष्ट पहचान पत्र दिया जाएगा और इस बिशिष्ट पहचान पत्र का भी एक यूनी कोड होगा जिसमें इस पहचान पत्र में क्या क्या होगा इस पहचान पत्र का एक यूनिकोड होगा इसमें उस ब्यक्ति के पुराने सभी जाच रिपोर्ट मेडिकल से उपलद्ध कराई गई दवाएं तथा उसमें क्या क्या और ट्रीटमेंट हुआ है उस ब्यक्ति का क्या क्या जब आप किसी डाक्टर के पास जाएंगे तो डाक्टर के पास जाने पर आपको पुराने परचे ले जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी उसी बिशिष्ट पहचान पत्र के यूनी कोड से डाक्टर जान जाएगा कि आपको अब तक कौन कौन सी बिमारी हो चुकी है और कैस इलाज आपका अब तक हुआ है उसे खिसाब से आपको वो दवाईयां दे देगा नश्ट योजना है अम्रिता योजना अभी अम्रिता योजना पर जो है नीत आयोग ने अपना एक डाटा निकाला है और उसने कहा है कि अम्रिता योजना के कारियान वेन में जो है ओरीसा रा किया है इस योजना का जो मुख उद्देश है एक बुनियादी धाचा अस्थापित करना है जो मजबूत सीवे सुनसीद करता है मतलब सीवे जो है जो नालियों का पानी है उसका प्रबंधन करना पे जल का प्रबंधन करना जहां पर टूटे फूटे सड़क है उनका सुचार रूपस उनका निर्माड करना जो है अमरिता योजना का जो है मुख उद्देश है नेश्ट योजना है आयुस्मान भारत योजना के तहट हेल्थ केयर सर्विसेज का लाब उठाने वाले लोगों की संख्या आठ दसमल आठ करोड पहुच गई है यानि की 8.8 करोड जो है आय आयुस्मान भारत योजना के तहट एक जुलाई 2020 तक उपचार प्रदान करने वाले सेंटरों की संख्या जो है 41,790 थी यहाँ पर कोश्चन आ सकता है कि आयुस्मान भारत योजना के तहट अब तक कितने लोग लाववानित हो चुके हैं तो 8.8 करोड लोग जो है आयुस् में बरतमान में आयुस्मान भारत योजना के तहट कितने सेंटर चलाई जा रहे हैं तो 41,790 सेंटर चलाई जा रहे हैं एकसी लरेशन विज्ञान योजना क्या है तो भारत सरकार ने विज्ञानिक अनुसंधान तंत्र को मजबूत करने के लिए एकसी लिरेशन विज्ञा योजना लांच किया है इस योजना का मुख उद्देश जो है अनुसंधान इंटर्णिसिप छमता निर्माड के लिए एक मंच को तयार करना है निश्ट है गरीब कल्याड रोजगार अभियान जो है शुरू किया गया है अभी हाली में भारत के प्रधान मंत्री जो है किया है यह अभियान जो है गाउं तेलिहार बलाग विल्दोर जिला खगडिया और राज बिहार से किया गया है कहां से बिहार के खगडिया जिले के गाउं तेलिहार से शुरू किया गया है यहाँ पर कुस्तन आ सकता है कि गरीब कल्याड रोजगार अभियान कहां सुरू क किया गया है। ये तिलिहार गाउजे है, जो है जिला खगरिया में पड़ता है। इस योजना के तहच जो है, पक्चास हजार करोड रुपए खर्च किये जाएंगे। 50,000 करोल उपे खर्च किया जाएंगे यह रोजगार अभियान भारत के कुल 6 राजियों में लागू किया जाएगा यह भी इंपोर्टेंट है वो 6 राज कौन कौन से हैं पहला है बिहार दूसरा है उत्तर प्रदेश तीसरा है मद्ध प्रदेश चौथा है राजस्थान पाच ज्टा जो है जारखंड में लागू किया जाएगा इसके तहद 125 तीनों तक रोजगार उपलप्त कराएगा इस अभियान के तहद सबसे जादा बिहार के 32 जिलों में इसे लागू किया जाएगा इसके बाद जो है उत्तर प्रदेश के 31 जिलों में लागू किया जाएगा या जो अभियान है मुखता जो प्रवासी मजदूर है प्रवासी मजदूर जो अपने खुद के जिलों में या खुद के राज में आए हैं उनको रोजगार देने के लिए गरीब कल्यार रोजगार अभियान सुरू किया गया है और सबसे जादा प्रवासी मजदूर जो है इनी छे राज्यों में आया है इसलिए इनी छे राज्यों में या अभियान लागू किया गया है पंचवटी योजना का सुभारम कहां पर किया गया है अभी हाल ही में पंचवटी योजना का सुभारम किया गया है तो हिमाचल प्रदेश में जो है पंचवटी योजना का सुभरब या गया है इस योजना के तहद ग्रामीर छेत्रों में रहने वाले वरिष्ट नागरिकों के लिए यह योजना शुरू किया गया है जब भी कोस्तन आएगा तो पूछा जाएगा कि पंचवटी योजना किसके लिए शुरू किया गया है तो वरिष्ट नागरिकों के लिए शुरू किया है हिमाचल प्रदेश की सरकार ने शुरू किया है भारत सरकार ने सहरी छेत्रों में वनावरण बढ़ाने के उद्देश से किस कारकरम को सुरू किया है या किस अभियान को सुरू किया है तो नगरवन सहरी कारकरम को भारत सरकार ने सुरू किया है इसे याद रखिएगा नगरवन सहरी कारकरम इस कारकरम के द्वारा देश भर में 200 निगम और सहरों के साथ काम किया जाएगा या यू कहें देश भर के 200 जो हैं जो निगम और सहर हैं उनको वनावरण किया जाएगा भारत सरकार ने कितने करोड डेरी किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड उपलब्ध कराने के लिए अभियान सुरू किया है तो अभी हाली में भारत सरकार ने जो है डेर्ड करोड किसानों को इस योजना के तहद डेरी संचालकों को जो है रिड उपलब कराने के लिए किसान क्रेडिट कार्ड जो है सुब्दा उपलब किया गया है इस के तहद जो है रिड सीमा के कोले टरल के बीना जो है तीन लाग तक रिड प्रदान किया जाएगा यानि इस किसान क्रेडिट कार्ड के तहद जो है जो दुग्द संचालक डेरी संचालक है उनको तीन लाग तक कर रिड बहुत ही असानी से मिल जाएगा पीम स्वानिधी योजना का सुभारम किस ने किया है तो पीम स्वानिधी योजना जो है आवास और सहरी मामलों के मंत्राले ने शुरू किया है यह बहुत ही important question है तो इस योजना के तहद जो है स्टीट वेंडर्स को 10,000 तक की रिड़ प्रदान की जाएगी इस योजना के तह पांच हजार करोड रुपए जो है जारी किया गया है और पचास लाख जो है स्टीट वेंडर्स को पीम स्वानिधी योजना के तहद लाभवानी किया जाएगा नश्ठ है किस मंदिर को पूरी तरह से सौर करण करने के लिए एक योजना शुरू की गई है तो अभी हाल ही म औरीशा सरकार ने कोडाक सौर मंदिर को जो है सौर करण करने के लिए योजना शुरू की गई है नश्ठ है किस राज ने वाई एस आर संपूर पोसर योजना को लांच किया है तो आंध प्रदेश सरकार ने इस योजना को लांच किया है इस योजना के तहद प्रतेक लाभ भार्थी को जो है 1100 रुपए मुहया कराया जाएगा सुरच्छा कवच योजना 2019 क्या है महिलाओं की सुरच्छा है तू दिसंबर 2019 से सुरच्छा कवच योजना परारम की गई है कामकाजी महिलाओं तथा महिला यातियों द्वारा रात्र 11 बजे से प्राता 6 बजे तक 112 पर डायल कर पुलिस सुरच्छा की मांग किये जाने पर पुलिस द्वारा उनके गंतब तक सुरच्छित पहुचाने की ब्योस्था की जाएगी ये ब्योस्था जो है सुरच्छा कवच योजना के तहार की जाएगी नेश्ट है प्रधान मंत्री किसान समान निधी योजना ये किया गया है जिसके तहट उनको प्रतिवर्ष 6,000 रुपए की आर्थिक सहात्य प्रदान की जाएगी यह 6,000 रुपए जो है चार-चार माह के अंतराल पर तीन किस्तों में प्रति किस्त में जो है 2,000 रुपए की रुप में प्रदान किया जाएगा इस योजना के तहट जो है 75,000 करोड रुपए जारी किया गया है 75,000 करोड रुपए याद रखिएगा जब भी कोस्तन आएगा तो आएगा कि परधान मंत्री किसान, सम्मान, निधी, योजना के तहब कितने 1,000 करोड रुपए जारी किये गए हैं तोहार पारा योजना किस राज सरकार दोरह शुरू किया गया है। तो अभी हाली में लागडाउन के चारण कारण सिच्छा बाधित होने से 36-गर सरकार ने पढ़ाई तोहार पारा योजना शुरू किया गया है। यह योजना जो है मुखरूट से आधिवासियों के लिए सुरू किया गया है इस से कम से कम 2.2 मिलियन जो आधिवासी लोग है लाभवानित होंगे अरुनो दोई या औरुनो दोई योजना किस राज सरकार द्वारा सुरू की गया है तो हाली में असम राज सरकार द्वारा यह योजना शुरू किया गया है इस योजना के तहद प्रतेक लाभारती को 830 रुपे प्रदान किया जाएगा जिस से कम से कम 17 लाग गरीब परिवार का भरण पोसर किया जाएगा किस योजना के तहद अरुलो दोई योजना के तहद इस योजना के लिए असम सरकार ने जो है 280 करोड का बजट पास किया है इंद्रा अवास विकास योजना कहां पर सुरू किया गया है तो हाल ही में भी 36 गड में यह योजना सुरू किया गया है यह योजना मुख रूप से बन वासियों को सो रोजगार और सरम्रिद्धी प्रदान करने के लिए सुरू किया गया है नश्ठ है मनो दरपड अभियान की सुरूआत किस ने की है तो अभी हाली में लॉकडाउन के बीड जो है सिच्छा मंत्री रमेश पोखरियाल निसंक ने इसकी सुरूआत की है यह अभियान आत्मिर्भर भारत अभियान के तहट सुरू किया गया है इस अभियान के तहट जो है छात्रों को मानसिक भलाई पर ध्यान देते हुए उनके सिच्छा पर ध्यान देना है मानसिक देख भाल को कैसे बरकरार रखा जाए और उसको बरकरार रखते हुए सिच्छा को कैसे किया जाए इस अभियान का जो है मुख मंत्री मात्र पुष्टी उपहार योजना कहा पर शुरू किया गया है तो त्रिपुरा में इसकी शुरुवात की गई है इस योजना के तहाद जो है एक पोसर कीट परदान किया जाएगा या पोसड कीट मुख रूप से गर्भती और अस्तन पान कराने वाली महिलाओं को परदान किया जाएगा इस से कम से कम 40,000 महिलाएं जो हैं लाबवानी होंगी किस से मात्र पुष्टी उपहार योजना से नश्ट है सबको रोजगार योजना किस राज सरकार ने शुरू किया है तो ये जो है मध्य परदेश सरकार ने शुरू किया है मध्य परदेश के जो सीयम है सिवराज सिंग चोहान ने इसकी घुसला की है इस योजना का मुख्य उद्देश जो है प्रवासी मजदूरों को जो है रोजगार उपलग कराना है प्रधान मंत्री वैवंदना योजना को कब तक के लिए बढ़ा दिया गया है ये भी important question है तो प्रधान मंत्री वैवंदना योजना को जो है 31 मार्च 2023 तक बढ़ा दिया गया है यह योजना 31 मार्च 2020 को समाप्त हो रहा था इस योजना का मुख्य उद्देश जो है वरिष्ट नागर को के लिए ब्रिद्धा अवस्था आय सुरच्छा को प्रदान करना है आयुस्मान भारत अभियान के तहट अब तक कितने करोड लोगों को लाफ पहुचाया जा चुका है तो अब तक जो है एक करोड लोगों को लाफ पहुचाया जा चुका है आयुस्मान भारत अभियान के तहट इस योजना को प्रधान मंत्री नरेदर मोधी ने राची से ल लांच किया गया है तो अभी हाल ही में मध्य परदेश सरकार ने प्रवासी स्रमिकों के लिए चरण पादु का अभियान लांच किया गया है क्योंकि प्रवासी स्रमिक जो है दूसरे राज्यों से नंगे पाव आ जाते थे इसलिए योजना शुरू किया गया है इस योजना क प्रवासियों को चपल या जूते प्रदान किये जाते थे नश्ठ है राजियु गाधी किसान योजना का सुभरम कहां पर किया गया है तो राजियु गाधी किसान योजना का सुभरम जो है 36 गड़ में किया गया है इस योजना का उकदेश ग्रामीर अर्थ ब्यासुथा को प इंडिया योजना के तहट 20 करोड से अधिक की रासी मंजूर की गई है यह योजना 5 अप्रेल 2016 को सुरू की गई थी इस योजना के तहट अब तक 20,000 करोड रुपए रिड़ बित्रित कर दिये गए हैं इस योजना का मुख उद्देश जो है अनुसूचित जात अनुसूचि के भी जो है उद्द्यम सीलता को बढ़ावा देना है यहां पर 20,000 करोड रुपए है 20,000 करोड रुपए से अधिक रिड़ बित्रित कर दिया गया है मिसन सोलर चर्खा किस मंत्राले द्वारा जारी किया गया है तो MSME मंत्राले द्वारा जारी या मिसन चर्खा जारी किया गया है M.S.M.E. का फुल फाम क्या होता है तो लगु और मध्यम उद्यम मंत्राले जो है M.S.M.E. का फुल फाम है इस मिसन का मुखो देश युवा प्युड़ी द्वारा भाविस का निर्मार करना है खादी अगरबत्ती आत निर्भर मिसन को किस्त ने मंजूरी दी है तो अभी हाली में नितिन गड़करी ने जो है खादी अगरबत्ती आत निर्भर भारत या मिसन को मंजूरी दी है इस मिसन के तहत भारत सरकार खादी और अगरबत्ती उद्योग को बढ़ावा देगी केवी आईसी ग्रामोत्योग आयोग गारा इसके लिए मशीनों की लागत में 25 प्रस्चत सबसेटी प्रदान की जाएगी नेश्ट है ब्रिष्ट्रित दवा और चिकिस्सा उपकरड पार्कों की अस्थापना के लिए किस योजना का सुभरम किया गया है तो इसके लिए दो योजना का सुभरम किया गया है कौन कौन सा है पहला है बल्क ड्रक्स और दूसरा मेडिकल डिवाइसेज ये दो योजना जो है ब्रिष्टित योदवा और चिकिस्सा उपकरड पार्कों के अस्थापना के लिए सुरू किया गया है नेश्ट है इंडियन पेंडेमिक रिस्क पूल बनाने के लिए कार समूह का किसने गठन किया है तो इरिडा इरिडा ने जो है इंडियन पेंडेमिक रिस्क पूल बनाने का जो है कोविड-19 से सुरुच्छा के लिए यह इरिडा ने काम किया है भारत सरकार ने चावल निर्याद को प्रसाहित करने के लिए किस मंच की अस्थापना की है तो चावल निर्याद सवर्धन मंच की अस्थापना की गई है नेश्ट है कमपनी फ्रेस स्टाल्ट स्कीम 2020 की सुरुवात किस मंत्राले द्वारा की गई है तो कार्पोरेट मामलों की मंत्राले द्वारा जो है कम्पनी फ्रेश स्टार्ट स्किम टोटी टोटी की सुरुआ की गई है वन नेशन वन रासन काल योजना क्या है यह भी बहुत ही इंपोर्टन कोस्टन है इस योजना को जो है 30 जून 2020 तक पूरे देश में लागू कर दिया गया है लेकिन COVID-19 के कारण जो है अभी पूरी तरह यह लागू नहीं हो पाया है बर्तमान समय में जो है 26 राज्यों में इसे लागू किया गया है इस राज्यों के अंतरगत इस योजना के अंतरगत जो है देश में रहने वाले किसी भी नागरिक का एक ही राशन कार्ट होगा तथा साथ ही वह कहीं भी रह रहा होगा उसे वहीं पर राशन उपलब हो जाएगा पहले ऐसा था कि जहां कि आप मूल निवासी हैं वहीं पर आपको रासन मिलता था लेकिन अब ऐसा हो नहीं है अब इस रासन कार्ड के द्वारा जो है आप भारत के किसी भी रासन कार्ड की सरकारी रासन की दुकान से रासन खरी सकते हैं नेश्ट योजना है राष्टी राष्टी पसू रोग नियंत्रण कारकरम 2019 इस कारकरम का आरंभ जो है 11 सितंबर 2019 को उत्तर प्रदेश के मतुरा में प्रधान मंत्री श्री नरेनर मोदी द्वारा किया गया है इस कारकरम का उत्देश जो है अगले पांच वर्सों में मवेशियों की सेहत में सुधार कर किसानों को अधिक साधिक लाव पहुचाना है नेश्ट है प्रधान मंत्री किसान पिंसन योजना 2019 इस योजना का सुभारम जो है प्रधान मंत्री नरेनर मोदी द्वारा 12 सितंबर 2019 को राची में किया गया है इस योजना में 18 से 40 वर्स के किसान सामिल हो सकते हैं किसानों को प्रिमियम के तोर पर 55 रुपए से लेकर 220 रुपए तक देने होंगे किसानों की उम्र जब 60 वर्स पूरी हो जाएगी तो उन्हें 3000 रुपए जो है मासिक किस्त के रूप में दिया जाएगा नश्ट है इंडरस्टी 4.0 पाइलेट परियोजना 2019 सितंबर 2019 में देश में इंडरस्टी 4.0 के शुरुवात के लिए पाइलेट परियोजना उत्तर प्रदेश के राय बेरेले जिले के माडर्न कोच फैक्टरी में शुरू की गई है इंडरस्टी 4.0 आम तोर पर चौथी और द्योगी क्रांद के रूप में माना जाता है नश्ट है जल सक्ती मिसन 2019 वर्षा जल के संचयन और सरच्छड हेतु की गई इसके अंतरगत देश के सूखा प्रभावित 256 जिलो के 1592 खंडों को जोड़ा जाएगा के तहट जल सक्ती मिसन 2019 के तहट इसके अंतरगत गंभी रूप से जल अस्तर की कमी वाले 313 बलाक को भी सामिल किये जाएंगे और 94 भी जिले ऐसे हैं जहां भूजल काफी नीचे चला गया है उनको भी सामिल किया जाएगा अब यहां दो चरड़ों में चलाया गया है यह पहला चरड़ जो है एक जुलाई से 15 सितंबर 2019 के बीच और दूसरा जो है एक अक्टूबर से 30 नौंबर 2019 के बीच चलाया गया है नेश्ट है अटल भूजल योजना 2019 25 दिसंबर 2019 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी ने नए दिल्ली में पूर प्रधानमंत्री अटल भिहारी बाचपेई की जैनती पर अटल भूजल योजना का सुभरम किया है इस योजना के तहट जो है कुल 6,000 करोड रुपए जो है बजट पास किया गया है इस योजना का उद्देश साथ राज्यों गुजरात हरियाडा करनाटक मध्ध परधेश महाराष्ट राजस्थान और उत्ता परधेश में प्राथि मिक्ता की पहचान करने वाले छेत्रों में समुदाइक भागिदारी के माध्यम से भूजल प्रबंधन में सुधार लाना है केंद्र सरकार ने 2024 तक देश के प्रतेग घर में पानी पहुचानी का रखा है नश्ठ है राष्टी स्वच्छ वायू कारिकरम क्या है तो वाउ प्रदूसर की समस्या के समधान हे तो कें जन्री परियावरर 1 और जलवायू परिवर्थन मंत्राले द्वारा 10 जन्वरी 2019 को राष्टी स्वच्छ गाउ कारिकरम या वायू कारिकरम को सुभारम किया गया है यह वर्श 2019 से लेकर आगामी 5 वर्षों की सभी 5 वर्षों तक कारवानित किया जाएगा तस परसा सच्छम अभियाम 2019 जो है क्या है तो केंद्री पेट्रोलियम मंत्री ने 16 जनवरी 2020 को पेट्रोलियम सरच्छड अनुसंधान संग के वार्षिक जन केंद्री इधन सरच्छड मेगा अभियान सच्छम 2020 का सुभरम किया है इसका मुख्यो देश जो है इधन सरच्छड के प्रती जागरुकता फैलाना है इसका पूरा नाम सरच्छड छमता महस्व है इस अभियान के द्वारा जो है पलूसन का सलूसन का संदेश दिया जाएगा नेश्ट है प्रवासी तीर्थ दर्शन योजना दोजार उन्नीस यह योजना जो है बाईस जनवरी दोजार उन्नीस को प्रधान मंत्री नरेद्र मोदी द्वारा प्रवासी भारती समारोह के मौके पर सुरू किया गया है इस योजना का उद्देश जो है प्रवासी भारतियों को देश की संक्रिती से जोड़ता है इसके अंतरगत प्रवासी भारतियों को एक साल में दो बार भारत के कई धार्मिक अस्तलोक पदा ब्रहमन कराया जाएगा इस योजना के तहट जो है यात्रा का सारा कज भारत सरकार देगी नया निश्ट है परधान मंत्री स्रम योगी मानधन योजना दोजार उन्नीस आसंगठित छेत्र के स्रमिकों को बृध्धा अवस्था पैंसन दिये जाने को देश से केंदर सरकार द्वारा घोशित परधान मंत्री स्रम योगी मानधन योजना का परधेश में सुभारम जो है 15 फरवरी 2019 को उत्तर परधेश के स्रम इम सेवा योजना मंत्री स्वामी प्रसाद मौरिया द्वारा किया गया है इस योजना के अंतरगात असंगठित छेत्र के ऐसे स्रमिक जिनकी आए 15,000 रुपै से कम ह वह अपना अधारकाल और बैंक खाता दिखा कर जन सुभधा केंद्रों से अपना पंजी करण करा सकते हैं लाभार्थी की जो उम्र होगी 18-40 वर्ष तक होनी चाहिए एवं उन्हें नियुनतम 55 वाधिकतम 200 रुपै जो है 60 साल तक जमा करना होगा 60 साल के उम्र के बाद उन इंपोर्टन जो है योजना और मिशन से करंट अफेयर हमारे इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक शेयर और कमेंट करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सस्क्राइब करें